सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो आपका हाल फिलहाल में जो पीईबी का जो कैलेंडर अपडेट हुआ था उसमें बहुत सी कुछ वैकेंसियाँ जो पेपर में तो आ रही है बट अपडेट कैलेंडर में नहीं हुई है। जैसे पटवारी भर्ती, MP ASI, steno SI जो सी भर्ती है वो कैलेंडर में अपडेट नहीं हुई। तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज हैं कि ये भर्तियाँ तो अपडेट हुई नहीं है तो हम क्या तैयारी करें। तो आज अपन इस वीडियो में सब कुछ बात करने वाले हैं, क्यों अपडेट नहीं हुई, किस बारे में, तो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं हुआ है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि आपने हाल फिलहाल अभी जो पीईबी का कैलेंडर अपडेट हुआ था उसमें आपने सारी एग्जाम्स देख ली होगी कि जो मध्य प्रदेश पुलिस की भर्ती है वो जनवरी में है, अभी एंट्रेंस एग्जाम है वो दिसंबर तक सारे एंट्रेंस एग्जाम हो जाएंगे। फिर आपकी वर्ग तीन है जो मार्च में है, ग्रुप फोर को देखे तो आपकी जो अप्रैल में है और I T I T O देखो तो वो मई में है। तो ऐसे तमाम प्रकार की एग्जाम है आपने जो कैलेंडर में देख ली होगी। सबसे जो बड़ी भर्ती आती है एक पटवारी जो भर्ती, कि बहुत से लोग उसकी तैयारी करते हैं और बहुत से लोगों का शौक होता है पटवारी बनना। तो उन लोगों ने कैलेंडर देखा तो वो लोग निराश हो गए कि पटवारी का जो है वो तो अपडेट ही नहीं है कैलेंडर में। तो ऐसा नहीं है कि पटवारी की जो पीईबी कैलेंडर में अपडेट होगी तो ही एग्जाम आएगी, ऐसा नहीं है। सबसे पहले मैं आपको पटवारी का बता देता हूँ कि जैसा पटवारी का भर्ती का पेपर में लगातार दौड़ चल रहा है कि ऐसा ऐसा हो रहा है, तो ये है कि जब भी सरकार अनुमति दे देगी कि आप भर्ती परीक्षा करवा लीजिए पटवारी की, तो आप बात मान के चलिए कम से कम बस पंद्रह दिन लगेंगे आपको नोटिफिकेशन देखने में पटवारी का, यदि सरकार अनुमति दे देती है उसके बाद। तो आप ये मत सोच के सोच के चलिए कि कैलेंडर में अपडेट नहीं हुआ है तो पटवारी भर्ती नहीं आएगी। पटवारी भर्ती कंफर्म है दो हज़ार बाईस में आना और बीच में ही आएगी, ठीक है। ये तो हो जाता है कि कभी भी आ सकती है यदि सरकारी अनुमति दे देगी तो पंद्रह दिया महीने भर के अंदर आपकी पटवारी की जो नोटिफिकेशन है वो आपको बिना अपडेट के आपके सामने एग्जाम आ जाएगी अगले साल, ठीक है। बात करते हैं से, सेकंड एग्जाम की, जिसको लोग जिसको लेके भी लोग बहुत चिंतित है कि पीईबी में तो अपडेट है नहीं, जो MP ASI और स्टेनो एसआई की एग्जाम होती है उसका मैं आपको बता देता हूँ कि वो एग्जाम कभी भी अभी तक जितनी बार भी हुई है वो कभी पीईबी कैलेंडर में अपडेट हुई नहीं है, आज तक नहीं हुई है। वो जब भी एग्जाम होती है वो सडन ही होती है, ठीक है। और कब होती है, आपकी सबसे पहले एमपी पुलिस की एग्जाम हो जाएगी, उसके बाद MP ASI की एग्जाम हो जाएगी, देन उसके बाद आपकी जो होती है MP ASI और स्टेनो एसआई की एग्जाम होती है, वो सडन होती है। पीईबी अलग से उसकी एग्जाम लेता है तो वो भी कैलेंडर में अपडेट नहीं होती है, वो ऑटोमेटिक आपकी जो दो हज़ार बाईस में मई के बाद कभी भी हो सकती है। तो आप तैयारी बहुत अच्छे से रखिए। पटवारी वाले बच्चे जो पटवारी की तैयारी कर रहे हैं वही पटवारी की तैयारी करते रहिए, क्योंकि दो हज़ार बाईस में आपकी पटवारी की एग्जाम होगी, ठीक है। और जो MP SI और स्टेनो एसआई वाले बच्चे हैं वो भी आप तैयारी अच्छे से करके रखिए, क्योंकि दो हज़ार बाईस में वो भी होगी MP SI के बाद। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आई होगी। चीज़ें समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।